हलो कैसे है बच्चों आज की क्लास में हम लोग बात करने वाले थे metals और non-metals की इसमें यह तीसरी क्लास है पहली दो क्लास में हमने बात किया था आज हम बात करेंगे कि मेटल्स आखिर मिलता का यानि अपरेंस आफ्टल एंड एक्स्ट्रक्स एक्स्ट्रक्स तो अकरेंस आफ्ट मेटल्स में अर्थ क्रस्ट में जमीन के नीची इस तरीके का जो परजन्स है एकरेंस, तो मेटर एकर्ष्ट एक्स्ट्रक्स्ट्ट्थ एक्स्ट्थ एक्क्ष्ट्स एक्स्ट्छL एक्स्ट्ट एक्स्ट्ट्ट्टpole। के धन Estánavern and isन whipped when I am uniform it's fishcoat, the 6 और एक्स्टेश doing the और समिकार्बोनेट्स, so they are in form of a compound, some metals are found in free state as well, like purely as it is, but most of them are not found in free state, why they are not found in free state, क्यों नहीं वो free state में मिलते हैं, तो पिछली class में हमने बात किया था कि metals की reactivity series होती, और कुछ metals होते हैं जो बहुत ज्यादा reactive होते हैं, और कुछ metals जो हैं वो less reactive है, तो जो बहुत ज्यादा reactive है, वो किसी ने किसी से reaction करके और compound बना लेता है, जैसे oxygen से reaction किया, तो oxide बना लिया, sulfur dioxide से reaction किया, तो sulfide बना लिया, इस तरीके से carbon dioxide से reaction किया, तो carbonate बना लिया, ऐसा कुछ इस form में होता है, और इस तरह से उनके free state में होने की गुंजाइस बहुत कम होती हैं, लेकिन कुछ ऐसे ही metals हैं, जो कि less reactive हैं, वो usually किसी और से air से free air से react नहीं करते, free air से जब react नहीं करते, मतलब carbon oxygen और sulfur dioxide से react नहीं करते, तो usually नहीं react करते, तो free air state में मिलते हैं, कुछ ऐसे भी हैं, जो न तो बहुत ज़्यादा reactive हैं, और बहुत कम reactive हैं, बीच में हैं, उनकी reactivity middle में आती हैं, ऐसे atoms, ऐसे metals, sulfide के form में, या carbonate के form में मिलते हैं, तो metal के sulfide और metal के carbonate के form में मिलते हैं, और कुछ उसमें से हो सकता है, कहें कहें बहुत free state में भी मिलें, लेकिन इस लगभग कम होती हैं, क्योंकि reactive हो भी रहते ही रहते हैं, जो less reactive है, या low reactivity series में जो metals हैं, लाइक की gold है, silver है, platinum है, यह सब free state में मिल जाते हैं, और यह free state में मिलते हैं, इसलिए आतुन नहीं कि सोने की खान, सोने की खान, उन वहास से gold मिलता है, purely gold मिलता है, तो इसका मतलब यह है कि gold एक element है और और जो pure form में मिले तो हम उसको element कह रहे हैं, अगर ऐसा कोई metal है जो pure form में नहीं मिल रहा है चाहें वो sulfide के form में मिल रहा है, या carbonate के form में मिल रहा है या oxide के form में मिल रहा है उसके, तो उसको metal उसमें से निकालने के लिए हमें बड़े सारे process करने पड़ते हैं, the process of in which the pure metals can be obtained from their ores, that is called extraction of metal, तो और क्या हुआ, एक सब हमने इसमें इस्तेमाल किया, और, और होता है कि metal का जो oxide या carbonate जो मिल रहा है, इसके साथ साथ इसमें बड़े सारी impurities भी मिली होती है, like soil, sand और यह सब जो elements यह तो हई है, इसके लावा soil, sand और oxygen, carbon, dioxide इस तरह की चीज़ें जो impurities मिली होती है, इस form को हम कहते हैं, और, क्या कहते हैं, और, तो और होता है एक metal जिसमें impurities मिली होती है, और जिससे profitably हम metal extract कर सकते हैं, तो उसको हम कहते हैं, ore, ठीक है, ore में जो impurities मिली होती है, उनको हम कहते हैं, गैंग, क्या कहते हैं, गैंग, और यह पूरा जो चीज, जो मिलता है earth crust के नीचे, जहां पर बहुत evident मात्रा मेरत, बहुत evident metal के oxide या carbonate या sulfide होते हैं, उसको हम कहते हैं minerals, क्या कहते हैं, minerals, तो minerals जो है, earth crust के नीचे मिलता है, उस mineral में जो metal के oxides या carbonate या sulfide हैं, या free state में हैं, तो उनके साथ कुछ impurities मिली होती है, उन impurities को हम कहते हैं, गैंग, और impurities के साथ metal जो है, उनको हम कहते हैं, pure form में नहीं है, तो उनको हम कहते हैं, क्या ore, और ore से हम metal को extract करते हैं, जैसे example के तोर पे, aluminium pure form में नहीं मिलता, aluminium के bauxite, और जो है, उसका नाम है bauxite, खिक है, तो bauxite की खाने होती है, लाकि aluminium की खाने होती है, there is a process in which we can extract aluminium from the bauxite, तो bauxite is an ore, aluminium is a metal, bauxite metal नहीं है, bauxite ore है, और उनमें से हम aluminium extract करते हैं, तो जो extract करना है, जो उसमें से aluminium निकालने की process है, इसको हम कहते हैं, extraction of metals, तो extraction of metals जैसा कहते हैं, कि जैसी देवता वैसी पूचा, तो हमें extraction भी metal के nature के आधार पे, अलग-अलग process से करना पड़ता है, जो highly reactive है, उनको अलग तरह से extract करना पड़ता है, जो medium reactive element है, उनका अलग process से करना होता है, जो low reactive है, reaction करता ही नहीं है, उसमें अगर कोई impurities मिली हुई है, तो उसको निकालना भी बहुत कठिल काम है, वैसे थो medium reactive form में होता है, लेकिन अगर कोई चीज मिली है, तो उसको निकालना असान नहीं होगा, क्योंकि reaction नहीं करता है, तो उसको हम देखेंगे कि किस तरह के उसमें impurities मिली है, और उस impurities को निकालने का क्या तरीका होता है, तो अभी तक हमने इस चिप्टर में चार बाते लगभग लगभग सीख ली है, एक कि मिनरल्स क्या है, मिनरल्स कहां मिलता है, तो मिनरल्स जो है, आर्थ क्रस्ट के नीचे मिलता है, ठीक है न, अब इसके definition, एक मिनरल हो गया, दूसरा हो गया, और जो impurities मिली होती है, metal, pure form में नहीं होता, बट ऐसा मेटल के form, जिसमें से हम मेटल एक्स्टर्ट कर सकते हैं, उसकों कहते हैं, और और में क्या मिला होता है, गैंग, गैंग का मतलब क्या हुआ, इंप्यूरिटीज, इंप्यूरिटीज क्या हो सकता है, सैंड हो सकता है, वाटर हो सकती है, या और कोई सलफाइडिय कर्बोनेट के आयन से हो सकते हैं, तो यह है ओर्स, इंप्यूरिटीज और इंप्यूरिटीज जो है उसको हम कहते हैं, गैंग, गैंग जिसमें मिला होता है उसको हम कहते हैं, और उस और से इस गैंग को पहले हटाना, और फिर उसमें से pure metal निकालने के process को हम कहते हैं, extraction of metal, ठीक है न, तो इसकी definitions जड़ा लिख ले, उसके बाद आगे बात करते हैं, यह आगे और क्या किया जा सकता है, the element or compound, element or compound, which is found naturally in earth crust, earth crust is called minerals, इनको minerals कहते हैं, जो earth crust में naturally pop मिलता है, इसको हम कहते हैं, minerals, और उसके बाद बात आती है, और की, और क्या होता है, और क्या सकते है, तोज मिनरल, minerals from which metal can be extracted, can be extracted profitably, are called ores, it means, what do you understand, there are some minerals in which metals cannot be extracted profitably, so, those minerals from which metal can't be extracted profitably, they are not ores, they are not ores, they are minerals, but they are not ores, so, each ores is a mineral, but all minerals are not ores, right, each ores is minerals, but all ores are, all minerals are not ores, right, so, we are going to write this, that each, remember this, profitably, this is what, written here, profitably, this must be profitably, it means, each ores are minerals, but all minerals are not ores, right, that is not, this, that is, those minerals from which metals can't be extracted profitably, they are not ores, so, two things we have learned, that what is mineral, what is ores, then the third word is gang, what is gang, so gang is impurities, which is mixed, gang is, gang is, impurities, mixed with minerals, mixed with minerals, mixed with minerals, that is called gang, gang is an impurities, which is mixed with minerals, so, which is not only one, so, gangs are impurities, let's write it in better way, gangs are impurities, which is mixed with minerals, impurities, what type, undesired, undesired, impurities, which is mixed with minerals, what are those, like, sand, soil, water, etc., all these are impurities, even water is also a kind of impurities, which is mixed with metals, so, these are to be removed, so, these are called gang, so, next step is enrichment of ores, enrichment of ores, what is enrichment, the removal of, the removal of impurities, impurities, the removal of impurities, impurities means, gangs from ores, is called enrichment, enrichment of ores, right, of orres, it is a part of maleishes, for a kid so I can get through the cluster in the heck, so, if the catalyst is ended, I will say unto the cycle and the moment in my next classes, to remove parts of JO meters and mechanically, against the payment of a gift of ws, then Euks we could call it, I am fully independent of the angel used hyptoiums, so, how the catalyst could be launched from Empty Formal, so, we could call it a sort of oil or any issue, versus oil centers, so whillas, asdening a Anyways, rather than the поэтому of an lumpmath of exception, like theРЕC. गरम कर सकते हैं तो इस तरीके का ये कुछ प्रोसेस है जिसको हम कहते हैं इंरिच्मेंट इसमें अन्मांटेट आप उसमें मित्टी बहुत सरा अलगा है तो मित्टी को दिलना पड़ेगा बालू को एटाना पड़ेगा पानी है जोसे खाना बढ़ेगा और उसके बाद हम इसके extraction का काम करते हैं तो extraction का कार्ट कौन कौन से करते हैं और क्या क्या काम होता है extraction में यह देखें extraction of metal extraction of metal कैसे होगा extraction of metal तो metal का extraction डिपेंड करेगा कि उसका physical और chemical properties कैसा है उसके अधार करता है होगा कि हमें किस तरह से metal को extract करना है यानि जिस metal की high reactivity है उसका अलग treatment होगा जिसकी low reactivity है उसका अलग treatment होगा और जिसका medium reactivity है उसका treatment अलग होगा अगर medium reactivity है तो carbonate के form में है कि sulfide के form में है अगर element का carbonate के form में compound है तो उसका अलग treatment है अगर sulfide के form में है तो उससे extract करने के लिए अलग process है और उसके अधार के हम decide करेंगे कि उसको extract कैसे करना है तो सबसे पहले शुरुआ करते हैं less reactive elements less reactive metal reactive less reactive metal less reactive metals कौन कौन से हमने अभी नाम लिया था लेक्टिव मेटल में कौन कौन से मेटल silver, gold, platinum इस तरह के metal जो है platinum इस तरह के metal को react करने का क्या तरीका है इसको extract करने का क्या तरीका है इसको हम देखते हैं तो इस तरह के metal जो है जिनकी high reactivity है low reactivity है यह reactivity series से आप समझे कि यह जो है high reactivity in metals की इसका मतलब यह है कि इनको molten stage में electrolysis process से जिसमें हम metal को अलग कर सकते हैं या carbonate से या जो भी होगा इसका ठीक है दूसरा जब यह less middle reactivity हो medium reactivity हो तो इसके reduction करते हैं using carbon ठीक है आज जैसे silver और gold और platinum की बात किये यह तो native state में इसी form में usually मिलते हैं लेकिन अगर इस form में नहीं है तो यह sulfide के form में होंगे तो अगर यह sulfide के form में होंगे तो वहां से हम कै से इसको extract करेंगे तो सबसे पहले बात हम इसी की कर रहे हैं कि gold और silver होगा less reactive होगा तो क्या करेंगे एक नजर पहले process हम पर डालते हैं कि process क्या होता है देखिए जैसे कि और की बात की थी हमने कि और होता है जिससे profitably those minerals from which profitably metal can be extracted they are called ores तो ores से हमें सबसे पहले उसकी concentration करने करेंगे concentration क्या हुआ enrichment enrichment of enrichment करना होगा enrichment of ores enrichment of ores का मतलब क्या हुआ कि जो gang है जो undesired impurities है उसको हमें बाहर निकालना है that is removal of nothing else but it is a removal of removal of impurities impurities from ores from ores ठीक है तो यह है removal of impurities कैसी impurities undesired undesired impurities undesired impurities को remove करना ही concentration of ore या उसी का नाम है enrichment of ores ठीक है अब इसको हमने तीन कटेगरी में बाटा पहला कि metal of high reactivity, metal of medium reactivity और metal of low reactivity जो metal high reactivity का है उसको electrolysis करेंगे molten stage में और वहां से pure metal हमें मिल जाएगा यानि जो high reactivity elements है उनके compound में से हम उसको molten stage में लाने के लिए पहले heat करेंगे heat करने के बाद molten stage में आ जाएगा उसके बाद उसमें electrolysis process से हम pure metal इसमें से extract कर लेंगे यह process क्या है अभी थोड़ी देर में बताएंगे जो medium reactivity की वाले होंगे वो दो form में मिलेंगे या तो सल कार्बोनेट के ओर होंगे या सलफाइट के ओर होंगे या मेटल के सलफाइट के ओर होगा अगर कार्बोनेट है तो उसको calcination process से उसको oxide में बदल दिया जाता है calcination क्या है heating करना heating करते दोनों में heating ही करना है calcination और roasting दोनों ही heating process है calcination किस तरह का heating process है इसमें absence of oxygen absence of oxygen oxygen के absence में इसको heat किया जाता है यानि ऐसी chamber में heat किया जाता है जिसमें बाहर से oxygen का पहुचना मुंकिन ना हो और sulfide ores जो है roasting roasting का मतलब क्या है chicken roasting मिलता है moomooch आप roasted moomooch खाते हैं यह सब क्या है roasted roasted कहां बनता है यह oxygen के presence में heat किया जाता है दंदूर में chicken को या कुछ और चीजें heat किया जाता है उसको गरम किया जाता है रोड में लगा करके या तंदूर का आप roasted पनीर खाते हैं roasted chicken खाते हैं roasted moomooch खाते हैं यह सब क्या है oxygen के presence में होता है गरम यह भी होता है तो in presence of oxygen यह गरम होता है इसमें in presence of oxygen अभी हम इसको डिटेल लिक्वाएंगे अभी परिशा ना in presence of oxygen तो यह रोस्टिंग होती है in presence of oxygen और यह जो होता है carbonate तो यह हुआ in absence of oxygen दोनों ही करने पर इसमें कर्षिक क्वाइट में co3 already होता है तो co3 होता है तो इसको में already oxygen के 3 molecule है तो इसमें oxygen नहीं चाहिए इसको रोस्ट करने के लिए नहीं चाहिए और यहां पर यहां पर क्या मैं हुआ चाहिए हमें oxygen देना चाहिए इसमें luggage अक्सिजन के perfect करेंगे तो sulfur dioxide बनके बाहर निकल जाएगा और यहाँ पे oxygen आॉली है heat करेंगे तो carbon dioxide बनके बाहर निकल जाएगा और carbon dioxide बाहर निकलेगा तो बच जाएगा metal के oxide क्योंकि अभी भी एक oxygen रहेगा और metal के oxide जब मिल जाएगा तो फिर उसको फर्दर उसमें एक oxygen ही तो है लेकिन उसको heat करने के लिए चुकि एक oxygen है, oxygen साथ छोड़ने के लिए metal से किसी का साथ चाहिए, साथ छोड़ने के लिए किसी का साथ चाहिए, तो carbon के purgence में हम उसे heat करते हैं, carbon उस oxygen को लेकर के carbon dioxide बना लेता है, तो reduction with help of carbon, carbon reduction इसको कहते हैं, और भी reduction हो सकती है, लेकिन carbon reduction है, क्योंकि carbon के साथ उसे reduce करते हैं, और carbon के साथ उसे reduce करने में carbon dioxide बनके metal नकल जाता है, और pure metal आपका पुर से मिल जाता है, तो purification of metals के बाद कर सकते हैं, कि कुछ और impurities अगर रह गई हो जरासा, तो उसको purification process से और उसको purify कर लेते हैं, ठीक है, तो यह सब process है, उनकी जो medium reactive, जो less reactive है, जिनकी reactivity already बहुत कम है, उसको कक्या करना चाहिए, तो उसको या तो sulfide ore के form में होगा, और अगर sulfide ore के form में है, तो उसे oxygen के purgence में heat करना चाहिए, और oxygen के purgence में heat करने को क्या कहते हैं, roasting कहते हैं, तो roasting oxygen के purgence में है, दिमाग में बिठा लो, बड़े सारे बच्चों की confusion रहती है, और roasting का definition, calcination में और calcination का definition roasting में लिख लेते हैं, उनको यह नहीं पता होगा, किस के रहता है, कि किसको oxygen के pur में हिट करना है आप दिमाग में रखो तंदूर मोमोज में क्या होता है यह तंदूर कहा रहता है रहता है और और यह तो आपसीजन है कि नहीं तो रोस्टिंग जब होगी oxygen के purgence में होगी तो oxygen के purgence में जो होती है उसको हम कहते है roasting तो sulphide ores है तो उसको roasting करेंगे तो उससे हमें metal मिल जाएगा और फिर metal को हम refine कर लेगे तो यह जो पूरा process है इस पूरे process को हम कहेंगे extraction of metals क्या कहेंगे extraction of metals तो आएए अब हम इसकी detail में बारी-बारी से चर्चाक करते हैं तो हमने जैसा कि कहा कि जो low reactive elements है वो natural form में मिलते हैं और natural form में जो यह मिल रहा है यह pure native state में मिलते हैं तो इसको extract करने की जरूत नहीं है इसमें थोड़ी बहुत impurities मिली होती है जो enrichment से enrichment कर देने से enrichment of ore करने से यह impurities निकल जाती है और यह इसको बाहर कर सकते हैं मतलब concentration of ore कर देने से यह निकल जाता है तो यह जब इस natural state में native state में मिलता है तो इसको कुछ करने की जरूरत नहीं है यह natural form में ही मिलता है minds के अंदर और इसलिए इसमें कोई दिमाग लगाने की जरूरत नहीं इसी की variety के जो और less reactive है जैसे mercury है copper है यह सब भी less reactive है तो यह सब sulfide के form में मिलते हैं हमने कहा था अभी कि जो low reactive है वो sulfide के form में भी मिलते हैं तो इन दोनों के sulfide ions होते हैं सब्सक्राइब के form में होते हैं या मरकरी सब्सक्राइब के form में होते हैं तो अभी हमने क्या कहा इनको इन्रीज करने के लिए क्या करना होता है oxygen के presence में इसको roasting process में जाना होता है roasting करेंगे और roasting करेंगे तो क्या मिल जाएगा इसके oxide मिल जाएगे तो आएए इसको लिखते हैं और इसको समझते हैं यह जो mercury है HGS mercury sulfide इसको हम oxygen के presence में heat करते हैं और heat करने से मिलेगा क्या mercury oxide plus sulfur dioxide यह gas है जो release होगी इसमें से निकलेगा यह भी gas है और यह air से लेते हैं oxygen from air air से हवा में तंदूर आप देख्या होंगे यहां ता मार्केट में जो आप मुल जाते हैं तो इंका एक तंदूर होता है वो बाहर हवा में ही रहता है तो उस हवा में से oxygen लेते हैं यह है mercury sulfide mercury sulfide और यह mercury mercuris oxide इसको mercuris oxide होता है यह solid होता है यह भी solid है यह gas है information आप लेख सकते हैं sulfur dioxide gas तो यह जब हम गर्म करते हैं तो इससे क्या मिल जाता है हमें mercury sulfide मिल जाता है और उस mercury oxide मिल जाता है और इसको further हम अगर heat करें तो इससे हमें mercury मिल जाता है further heat करने का मतब यह हुआ कि HgO जो है इसको फिर से heat करते हैं तो मिल जाता है Hg plus O इसको balance लिख दें देखें oxygen यहाँ 2 है oxygen 2 है sulfur 1 है sulfur 1 है लेकिन इधर oxygen 2 और एक 3 है तीन oxygen है तो हम यहाँ पे अगर 2 से multiply करते हैं तो दो चार oxygen हो जाएंगे और mercury भी 2 हो जाएगा तो mercury 2 होने से 2 से multiply करेंगे तो sulfur भी 2 हो जाएगा तो इसका मतलब है कि 2 से sulfur को multiply कर देते हैं तो 4 oxygen और 2 से हम multiply कर दोंगे तो 4rd2 6 oxygen तो इधर 3 से multiply कर दें तो 6 oxygen हो गया 2 sulfur और 2 mercury चाहिए तो इधर 2 से multiply कर देंगे तो ये पूरा balance equation हो जायेगा और फिर यहां पर 2 oxygen चाहिए तो ये 2 से multiply करेंगे 2 ये mercury और oxygen ये release को जाएगा इसमें से निकल जाएगा और यह बच जाएगा प्योर मर्करी तो इस तरीके के प्रोसेस से हम लो रियक्टिव मेटल्स में से प्योर मेटल एक्सटाक्ट कर सकते हैं तो यह आप समझ गया है कि हमें मर्करी सल्फाइड और इसको कह सकते हैं और मर्किूरियस सल्फाइड जो है ओक्सिजन के साथ यह जुन किया मर्कूरिक सल्फाइड में मर्क्यूरिक के तो यहां पर भी यह mercury होगा, mercury oxide, ठीक है, mercuryus में valency होती है, Hg की plus 1, जब अस हो, और जब 1 हो, तब इसकी valency होती है, plus 2, तो इस तरीके से यहां पर चुक्छी oxide 2 है, दो valency है, sulfide की भी दो valency है, तो दो वाले होंगे, यानी 1 होगा, तो mercury sulfide होगा, यहां पर भी mercury oxide होगा, बात यार रखेंगे, ठीक है, अब mercuryus में एक होता है, तो ऐसे इस्तिति में आपको यह निमाग में रखना चाहिए, तो यह हो गया, इस तरह से copper की बात की जा, तो copper में क्या होगा, अब देखो, यहां पर लिख देता हूँ, यहां पर जगह है, copper का Cu2S यह हो गया, इस copper की भी valency 1, तो Cu2S plus O2, अब यह reaction कराएंगे, तो यह बनेगा Cu2O plus SO2, यह reaction में क्या करेंगे, बैलेंस करना चाहिए, आप करिए balance, तो यह similar expression है, इसलिए ज़्यादा कोई दिकत इसमें भी नहीं है, यह आप इसको 2 से multiply कर दीजिए, और यह sulfur और oxygen मिलके sulfur dioxide gas release हो जाएगी और copper निकल के आ जाएगा, तो इसको भी balance करेंगे, तो इसको balance कैसे करेंगे, oxygen यहाँ पर 2 है, तो इसको 2 से multiply कर देंगे, तो oxygen हो जाएगा, एक sulfur हो जाएगा, यह निकल आएगा, लेकिन copper हो गया, चार और दो 6, तो six copper हो गया, और sulfur dioxide gas gas निकल गया, इस तरीके से इसको extraction कर सकते हैं, तो आपने देख लिया, कि gold और silver तो naturally pre-state में ही मिलते हैं, लेकिन अगर कोई और है, जैसे कि copper है, mercury है, यह less reactive metals है, अगर यह sulfide के form में हैं, तो इनको हमें क्या करना है, इनको पहले oxide के form में बदलना है, और oxide से pure metal निकलना है, इसमें भी दो बाते हैं, अगर mercury था, तो mercury oxide में, mercury oxide में, हम क्या किये, उसको सिर्फ heat कर दिये, उसमें से oxygen release हो गया, और mercury बच गया, लेकिन copper oxide में ऐसा नहीं किया, उसको copper sulfide के साथ ही फिर से reaction कराया, जिससे sulfur dioxide gas release हो गई, और sulfur dioxide gas release हो गई, तो copper बच गया, तो जैसी देवता मैंने पहले जैसा कहा, वैसी पूजा, हर एक metal के लिए specific तरीका है, उसे metal extract करने का, और ये बाते आपको याद रखना चाहिए, कुछ prominent metal की बात हम यहाँ पर करेंगे, तो यहाँ पर दो process के हमने बात की है, एक है roasting, roasting क्या है, roasting एक process है, और दुसरा है calcination, तो roasting क्या है, तो process of conversion, conversion of sulphide ore, sulphide ore, from, into, sulphide ore, into oxide, into metal oxide, in presence of strong air, is called roasting, roasting, यह होता है, strong air, ज्यादा हवा होने चाहिए, मतलब खुले असमान में होने चाहिए, और पोई नहीं बाते हैं, तो इसको हम कहते हैं, roasting, और calcination जो है, उसमें क्या होने चाहिए, उसमें air नहीं होनी चाहिए, या बहुत limited air होनी चाहिए, तो calcination एक प्रोसेस है, इसके बारे में भी लिखनें, calcination, the process of conversion, conversion of carbonate compound, compound, into metal oxide, metal carbonate compound, यहां भी चाहिए, आप मेटल सा पिलिख सकते हैं, metal carbonate compound into metal oxide compound, in presence of limited air, presence of limited air, limited air, और even in absence of air, पर absence of air तो होता नहीं है, आप जब तक atmosphere में रहेंगे, तो air का absence कहां रहेगा, ना जब आप तभी absence of air होगा, जब आप कहां जाएंगे, space में जाएंगे, फिकर है, limited air is called, calcinease, calcinease, चीक है, तो थोड़ी बहुत यह है, तो इदर उदर से पास होई जाएगी, but basically, यह समझे कि limited air कहा सकते हैं, तो वर्ड ज़्यादा बेतर है, इन fact लिखने के absence of air, तो हम लिख दिये, limited air, तो इसमें क्या होनी चाहिए, इसमें limited air होनी चाहिए, और इसमें क्या होनी चाहिए, तो strong presence of air होनी चाहिए, तो इसकों कहेंगे, हमने air की presence में, strong air की presence में हमने इसको heat किया है, और heat करने से, इसमें सिल्पडा एक्सेट यहां पर heat होनी चाहिए, तो यहां पर heat है, heat का symbol हम देते हैं क्या, तो यह delta, का मतलब heat किया गया, heat करने पर यह ऐसा बन दा लिए, ठीक है, यहां पर heat ही जड़ोती ही है, यह आपस एक्सेट ही कर लेते हैं, तो इससे copper निकल जाएगा, आपको mercury, तो यह दो बातें आपको अच्छी तरह से समझ में आ गई होगी मेरे ख्याल से, कि mercury के sulfide हो, तो उसको पहले heat करने से mercury के oxide मिलते हैं, और फिर उसको further heat करने से क्या मिल जाता है, mercury, उसी तरह से copper के, अगर sulfide हो, तो उसको पहले heat किया जाता है, तो इस process को क्या कहेंगे, roasting, और heat करने से क्या मिल जाएगा, mercury के oxide मिल जाएगे, और mercury के oxide मिल जाने के बाद, फिर वह mercury के oxide जो कुछ बनेंगे, वो mercury के sulfide के साथ, sorry copper के oxide मिलेंगे, copper के sulfide अगर हो, तो उसे heat करने के बाद copper के oxide मिल जाते हैं, और copper के oxide फिर फर्दर reaction करके, copper के sulfide के साथ, sulfur dioxide गया सब्लिज करता है, और pure copper बच जाता है, तो इस तरह से mercury के, और copper के sulfide जो है, copper कई बार free state में मिलता है, इसलिए हम कहते हैं, कि copper की mines होती है, ठीक है, copper की mines होती है, gold की mines होती है, तो यह इनकी mines है particularly, क्योंकि उसमें free state में मिलता है, लेकिन कई बार copper free ना भी मिले, तो sulfide के form में मिलेगा, तो हम उसको extract कर लेंगे, अब बात आती है, कि medium reactive elements अगर हो, तो उनका कैसे करेंगे, medium reactive elements में पहले देखें कौन-कौन से आते हैं, यह है, zinc है, ferrous है, lead है, यह सब, copper जो है, दोनों में इसलिए लिखा है medium reactive, यह sulfide के form में मिलता है, और pure भी मिलता है, इसलिए इसको कहेंगे क्या, less reactive है, और अगर sulfide के form मिलता है, तो medium reactive का डेगरी में भी रख सकते हैं, तो zinc, iron, lead, यह सब medium reactive हैं, और medium reactive elements हैं, इनको कैसे करेंगे, तो इनको करने के लिए हम, यहां पर copper को some reduction किया है, reduce किया है, copper sulfide के साथ reduce किया है नहीं दुभादा, इसलिए, इनको reduction वाले process में रखा गया है, कि इसमें से हमने copper reduce किया, और reduce कैसे किया है तो फिर हमने copper sulfide के साथ reaction किया है तो यह तो यह reduction process है इसलिए इसको इस category में भी रखा गया है दो हो जा है और एक तो कि यह दोनी state में मिलता है दूसरा इसको reduction process से copper निकालते हैं इसलिए इसको reduction in zinc carbon यह है तो ऐसे भी reduction हो सकता है करवन के साथ तो zinc, iron और lead इनको कैसे करेंगे तो हम आप सीखते हैं कि extraction of metals extraction of medium reactive, medium reactive metals, extraction of medium reactive metals तो जैसा कि हम ने कहा है कि अगर इस medium reactive elements हैं तो इनके दो ही बाते होंगी या तो carbonate के form में होंगे या sulfide और के form में होंगे, carbonate के form होंगे तो calcination करेंगे, sulfide के form में होंगे तो roasting करेंगे और इससे क्या convert हो जाएगा, oxide of metal, फिर उसके बाद इसमें से हम metal को reduction कर लेगे, तो आईए देखते हैं, जैसे हमने zinc carbonate की बात की, zinc की example लेते हैं, हमने less reactive element पे zinc, iron और lead का नाल लिया है, एक example लेते हैं, zinc से ही शुरुआत करते हैं, तो यह है zinc sulfide, इसको चुकिए sulfide और है तो हमें क्या करना है, रोस्टिंग करना है, रोस्टिंग करना है मतलब क्या करना है, oxygen के purgence में इसे heat करना है, तो heat कर दिया तो क्या मिलेगा, यह मिलेगा, ZNO, zinc oxide, zinc oxide, zinc oxide, ZNO, plus A2, यह मिल गया, यह gas है, यह solid है, यह भी solid है, यह gas, मिल गया, तो zinc oxide मिल गया, zinc oxide, process क्या क्या हमने, इस process का नाम क्या है, यह process का नाम है, roasting, रोस्टिंग क्या है, और यह zinc sulfide था, zinc sulfide, ठीक है, अगर मान लिजें कि zinc का sulfide और ना हो करके, carbonator होता, ZNCO3, अगर यह होता, ZNCO3, यह भी solid state में होता है, तब इसको heat करते, और इसमें हम heat करते, तो oxygen अलग से नहीं डालते, तो oxygen की limited, जो उसमें oxygen है, limited oxygen, तो heat करेंगे, तो heat करेंगे, तो इस process को क्या करेंगे, calcination, ठीक है न, इसमें oxygen डालने की ज़रूत नहीं है, तो यह limited oxygen को क्या, तो इससे बनेगा, ZnO, फिर zinc oxide, प्लस CO2, तो यह मिल गया, यह भी gas है, यह solid है, तो दोनों ही process से आपको क्या मिल गया, zinc oxide मिल गया, अगर carbonate है, तो calcination process से, और अगर sulfide है, तो roasting process से, आपको मिल गया है, यह roasting से, और यह calcination से आपको मिल गया है, zinc के oxide, दोनों इस city में zinc के oxide मिल गया है, और zinc के oxide मिलने से यह है, zinc carbonate, तो यह तो carbonate होगा, यह sulfide होगा, carbonate होगा, तब भी आपको यह heat करना है, और oxide होगा, तब भी heat करना है, अगर sulfide होगा, तब भी heat करना है, sulfide है, तो oxygen के presence में heat करना है, और अगर carbonate है, तो oxygen अलग से डालने की ज़रूत नहीं है, उसे heat करना है, दोनों ही करने में, दोनों ही चीज़े करने में, क्या मिल रहा है, दोनों ही चीज़े करने के बाद आपको मिल रहा है, जिंक ऑक्साइड यह मिल रहा है जिंक ऑक्साइड और जिंक ऑक्साइड को हमने यही प्रोसेस कहा था कि दोनों ही चाहे रोस्टिंग करो चाहे कैल्सिलेशन करो आपको मिल जाएगा यह देखो यह मिल जाएगा मेटल का ऑक्साइड तो वहां जिंक है तो जिंक का सबसे पहले कहते हैं कार्बन रिडक्सल जेड़ेनों और कार्बन के साथ इसको और हीट किया जाए तो यह जिंक मिल जाएगा और CO2 gas oblige हो जाएगी तो CO2 gas oblige हो जाएगी इसमें से ठीक है और zinc मिल जाएगा यह हो गया metal अब इसको purify कर सकते हैं वैसे zinc आपको मिल गया है और यह carbon dioxide gas oblige हो गया यह gas है जो oblige हो जाएगा यह carbon है carbon reduction इसलिए कहते हैं यह zinc oxide है और carbon के purgence में इसको heat किया गया तो carbon dioxide carbon oxygen को साथ ले करके निकल लिया और zinc वहाँ पे रह गया तो इसको हम कहते हैं reduction तो फिर हमने metal oxide से क्या कर दिया? reduction और reduction करने के बाद आपको metal यहाँ पर carbon sorry यहाँ पर carbon dioxide नहीं carbon monoxide ही निकलेगा क्योंकि यह carbon oxygen मिलके carbon monoxide बनाता यह गयाज ही है लेकिन यह carbon monoxide बनाता इसको कहते है carbon monoxide Mono का मतलब एक डाई का मतलब दो carbon monoxide निकलता ठीक है चले तो यह थोड़ा दियान रख लिए अब बताक metal of high reactive high reactive के लिए क्या करें यह जो high reactive है जैसा कि हमने पहले ही कहा यह high reactive वाले metal high reactive के हैं इनको electrolysis करना है अब molten ore यानि इसको पहले पीगलाना है इसको molten stage में लाना है जो solid form में होता है इसको molten stage में लाना है फिर उसको electrolysis करना है तो कैसे करेंगे आइए उसको सीखते हम अब कर रहे हैं बात किसके तो extraction of extraction of extraction of high reactive metals इसकी बात कर रहे हैं चुकिए यह high reactive metals हैं तो इनको कारवन से reduction नहीं किया जा सकता है कि कारवन इसके साथ जो electron का transfer होता है कारवन में electron लेने और देने दोनों की capacity बहुत कम होती है कारवन न तो electron लेना चाहता है न देना चाहता है क्योंकि आउटर मोस्ट में 4 electron है तो यह किसी compound के साथ easily metal के oxide के साथ में जो metal के oxide होंगे या कोई और होगा chloride होंगे उन में से यह oxygen निकालने में कमयाब नहीं होता उसमें से chlorine निकालने में भी कमयाब नहीं होगा तो इस तरीके से carbon reduction यहां पर आसान नहीं है और possible भी नहीं है दूसरा oxygen से reduction करें तो oxygen की affinity जो होती है वो metals के साथ और ज्यादा होती है इसलिए यह oxygen से भी reduction नहीं किया जा सकता तो यहां पर metal को molten stage में ला करके और electrolysis process से reduction किया जाता है electrolysis process क्या है पहले तो इसको जो solution है इसको मेटल के chloride है उसको molten stage में ला जाता है heat करके और molten stage में metal से metal के chloride अगर है metal के chloride है chloride है इस तरह का salt है तो यह जो है इसको हमें की पहले molten stage में लाना होगा molten stage और molten stage में ला करके एक होता है electrolysis करने के लिए ऐसा बरतन इस बरतन में एक होता है यह cathode यह है cathode और है यहां पर आपका solution है जिसको electrolytes कहते हैं क्या कहते हैं एलेक्ट्रोलाइट्स के solution electrolytes ठीक है यह solution है पूरी तरह से अब इस solution को यहां डाल देने यहां पास क्या होगा कि copper जो होगा को यहां पर जमाँ हो जाएंगा कि अगर sodium कोपर जो जो फ़ कहां हो जाता है यहां पर लिक निए इस तरीके से copper का हम कर रहbung है कोई माली जे तो य जो है यह कहां पर चला जाएगा एस नोड़ पे क्योंकि कॉपर क्या होता है, कॉपर जो होता है, कॉपर जो होता है, वो पोजटिव ली चार्ज होता है, तो वो चला जाएगा, कैथफोर्ट पे पोजटिव चार्ज, कैथफोर्ट पे जाएगा यहां से, और निगेटिव ली चार्ज जो पाटिकिल होगी, वो इनोर पे आएगा, त इसी तरह से मालेज़े कि sodium chloride जो common salt है इसकी बात करें तो sodium chloride है यह इसको अगर इसमें डाला जाए इस electrolyte solution के form में इसको फूल बना करके इसका solution बना करके sodium chloride है sodium chloride तो क्या होगा तो इस solution को अगर इसको electrolyte के form में यहाँ पर डाला जाए नीचे solution के form में यह solution के form में अगर इसके डाला जाए तो इसका होगा यह break हो जाएगा Na plus और Cl minus ने एने प्लस तो यह चुकि पोजिटीव है तो इक हमाँ होगा यह cathode पे जमाँ होगा Na यहां जमा हो जाएगा और Cl यहां जमा हो जाएगा और इस तरह से sodium chlorine से अलग想र। Sodium में वोगा तो 281 होता है तो इक एक कर लेता है वह यह same है इसका 2,87 होता है तो यह populaire कर लेता है यह truck कर रहा है है और एससी छितिति में sodium का structure हो जाता है, 10 electron हो जाएंगे, 28, और chlorine का structure हो जाएगा, उसमें 18 electron हो जाएंगे, 288, यानि further sodium जो है, उसमें से 1 electron निकल गया है, तो यह बन गया है क्या, Na+, sodium में से 1 electron निकल गया है, तो यह हो गया, Na+, और chlorine में 1 electron जुढ गया, इसलिए हो गया, Cl-, तो इस तरीके की जो चीज़े होती है, यह high reactive, जो metals होते हैं, यह salt के form में होते हैं इसलिए, और उनको निकालने के लिए, उनमें से metal एक्चेक करने के लिए, हम electrolysis process का सहरा लेते हैं, और electrolysis में क्या होता है, कि पहले से molten stage में या उसका solution बना करके, और जो electrolyte solution उसको कहते हैं, उसको किसी बर्तन में रख दिया जाता है, और उसमें 2 electrodes लगे होते हैं, carbon rods होती है, जो conductor है, conductor of electricity, तो उस तरीके की ग्रिफाइट rod होता है, तो वह conductor of electricity होता है, और उसमें 1 पे जमा हो जाएगा, या metal rod भी हो सकता है, एक पे जमा हो जाएगा sodium, और एक जमा हो जाएगा chlorine, sodium चुकी positively charge है, तो cathode पे जमा होगा, और chlorine चुकी negatively charge है, तो वह जमा हो जाएगा, और उस रट पे जमा हो जाएगा उसको फूर रट को बाहर निकाल करके, और उसमें सब्सक्राइब, sodium और chlorine को अलग-अलग कर सकते हैं, तो इस तरीके से ये metal का extraction होता है, अब अगली class में हम करेंगे, और इस को खत्म करने की कोसिस करेंगे, कि corrosion क्या होता है, और बाकी सारी चीछे, ठीक है, तो तब तक के लिए कुमन लगा के पढ़िए इस chapter को, और आज आपने सिखा कि extraction metal का कैसे करते हैं, उसमें हमने तीन बाते सीखी, कि तीन तरह के metal को तीन काटेगरी है, अब जैसी देवता हो, ऐसी मूचा, metals pure form में नहीं होते, generally यह carbonate या sulphide ore के form में होते हैं, और अगर sulphide है, तो उसमें oxygen के presence में गर्म करते हैं, या रोस्टिंग करते हैं, और अगर carbonate है, तो इसको limited air के form में उसको treat करते हैं, that is called calcination, और जिस तरह से में oxide मिल जाते हैं, oxide मिल जाता ह है, metal के हैं, तो फिर हमें से reduction करते हैं, उसका pure reduction मतलब हटाना, reduce करना, जो oxide है, उसमें से oxygen को हटाना, oxygen को हटाने को reduction कहते हैं, oxygen के जोड़ने को oxidation कहते हैं, यह पिछली chapter में हमने बताया था आपको, ठीक हैं है, chemical reaction, तो इसलिए इसका नाम है reduction, क्योंकि हम इसमें से oxygen का removal कर रह है, तो इसलिए क्या हुआ, मैं इसको कहेंगे reduction, और जो low reactive है, वो यह जातो free stage में होते हैं, या sulfide के form में होते हैं, तो sulfide के form में चुपी होते हैं, तो रोस्टिंग करके फिर वहां भी हम metal oxide में convert करते हैं, और metal oxide से free reduction करके metal में convert कर लेते हैं, जो high reactive elements है, उनके molten stage में होते हैं chemical right salt होते हैं, उसको हम क्या करेंगे, उसको molten stage में ला करके, और फिर cathode की मदद से electricity उसको पास करते हैं, और electricity पास करने से जो उसके बीच का bond है, sodium और chlorine के बीच में, ब्रेक हो जाता है, और ब्रेक होने के बाद sodium कटाया है, जो है वो cathode के जमा हो जाता है, और Bluetooth Casey इसलिए कैथोड एठोड पर जाकर जमा हो जाता है, ज्यान रहें, कटाय। का मतलब पॉस्टिभ चार्ज होगा, और Nerd का मतलब जो negative charge होता है, तो c aid जो है, वो cathode पर जाकर जमा हो जाता है, और eniacs जो है, वो तो इस तरीके से सोडियम और फ्लोरील अलगलन हो गए तो हाई रियक्टिव मेटल्स को करने का जो प्रोसेस है प्रोसेस को इलेक्रोलाइसिस कहते हैं। तो आई होग आपको यह अची तरह सिसमिल में आगया होगा अगली लास में फिल मुलकाथ होती है अग उस लास में को लगत करने की प्रोसेस करें है। ठीक है।